हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सी ए बाबूलाल यादव है और मैं एक गांव है खेजरोली चौमू जयपुर से मैं बिलोंग करता हूं। और Parishkar College से मैंने सीपीटी, उस टाइम हमारे पास सीपीटी होता था सीए करने के लिए, और बीकॉम मैंने यहाँ पे 2011 में ज्वाइन किया था। 2013 में मैंने यहाँ से बीकॉम ग्रेजुएट किया और एमकॉम मैंने 2015 में यहाँ से कंप्लीट करी। और मेरे को जो शुरुआत में मैं जब ट्वेल्थ पास किया था तो मेरे को ये पता था सीए होता है, लेकिन उसका प्रोसेस नहीं पता था सीए करने के लिए आपको क्या करना है। तो Parishkar College में बीकॉम के साथ में सीपीटी की कोई फ़ीस नहीं लगती थी और इसलिए हम यहाँ पे मतलब हमको फाइनेंशियल सपोर्ट मिल गया। तो हमने यहाँ पे बीकॉम के साथ साथ में हमको एक अच्छी गाइडलाइंस मिली, हमको अच्छा गाइड किया गया और हम अच्छे टीचर्स ने हमको अच्छा मोटिवेशन दिया तथा हमको पढ़ाया। इसमें हमने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही मैं सीपीटी पास आउट कर लिया उस टाइम, और एक अच्छा एक मार्ग मिल गया मेरे को सीए में एंटर होने के लिए। और मेरे को एक प्रोसेस पता लगा कि सीए में अपन को क्या क्या करना होता है। सीपीटी होगा, फिर अपन को एक आर्टिकल आईपीसीसी का एग्ज़ाम देना है, फिर आर्टिकलशिप करनी है, फिर सीए फाइनल एग्ज़ाम देना है। और सीए बनने के बाद में आपको किस हिसाब से आप प्रैक्टिस करोगे या जॉब में जाओगे, उसके लिए एक अच्छा माध्यम मिला। और उस समय हमारे अच्छे क्लासरूम थे, उसके अलावा हमको अच्छे क्लास टेस्ट होते थे उस समय। और क्लास के बाद में टेस्ट वगैरह के लिए हम क्वेरी सॉल्व के लिए यहाँ पे रुकते थे। और एनी टाइम आप कभी भी सुबह शाम जब भी समय मिलता था हम आके टीचर्स से हम डिस्कस करते थे, हमारी जो भी क्वेरी थी उनको हम सॉल्व आउट करते थे। हमको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल गया था। गांव से हम आए थे, गांव से बिलोंग करते थे, ना तो अच्छी इंग्लिश आती थी हमको, ना ही हम स्टेज पे, स्टेज फेयर भी बहुत अधिक था। तो यहाँ Parishkar College में पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की क्लासें होती थी और स्टेज पे हमको बुला के इंग्लिश स्पोकन करवाया जाता था। पढ़ाई के साथ साथ एक्स्ट्रा समय में हमको कई कल्चरल एक्टिविटीज़ करवाई जाती थी, जैसे आज़ादी नाटक होता था उस समय और तीन दिन तक ये चलता था। उसमें पूरे आज़ादी के जो भी एक अलग अलग प्रोसेस में उसको चलाया जाता था। तो उस समय मेरे को एक अंग्रेज़ का रोल मिला था। तो हमारे यहाँ कॉलेज के अंदर जो भी फर्स्ट ईयर के जो भी स्टूडेंट होते हैं उनसे सबसे ये प्ले करवाया जाता था। उसके अलावा इंग्लिश के हमें सेमिनार्स वगैरह में हमको एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करें कर, किया करवाया जाता था। तो हमने काफ़ी यहाँ से कुछ सीखा और पढ़ाई तो की हमने, पढ़ाई के साथ साथ अपना खुद का एक पर्सनली डेवलपमेंट भी हमारा यहाँ पे हुआ। इसकी वजह से जैसे हम यहाँ से पास आउट होकर आगे गए तो सीए करने में हमको काफ़ी हेल्प मिली और यहाँ पे अच्छे टीचर्स का अच्छा मोटिवेशन रहा। और हम रेगुलर जैसे पीएल सर हैं, के के सर हैं, इनसे टच में भी रहते हैं और इनसे आ, हम अपने करियर के लिए मोटिवेशन लेते रहते हैं। और हम आज मैं एक सक्सेसफुल सीए हूँ और मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, मेरा ऑफिस है और आज मैं वेल सेटल्ड हूँ। तो ये सब Parishkar की वजह से ही हो पाया है। मैं सभी स्टूडेंट्स को यही कहना चाहूँगा जो भी नई ट्वेल्थ पास आउट होके आए हैं, अभी जो एग्ज़ाम पहले सीपीटी होता था उसका नाम सीए फाउंडेशन हो गया है। सीए फाउंडेशन के लिए आप Parishkar College में आप एडमिशन लीजिए और यहाँ पे क्या है, आपको एक सही मार्ग मिलेगा, अच्छा मोटिवेशन मिलेगा, आप कम समय में आप सीए बन पाओगे, आपको अच्छी गाइडलाइंस मिलेंगी और आपको प्रॉपर गाइड किया जाएगा कि ये प्रोसेस है, आप यहाँ से आपको इंटर्नशिप करनी है, यहाँ पे आपको ट्रेनिंग लेनी है, ये प्रॉपर क्लास टेस्ट होंगे। और आज की जो टेक्नोलॉजी का युग है, कोविड के बाद में पूरा स्ट्रक्चर ही चेंज हो गया है, सभी क्लासें ऑनलाइन लाइव चलने लगी हैं, तो यहाँ ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में क्लासें चलती हैं और आपको रिकॉर्डेड मोड में मिलेंगी या क्वेश्चन पेपर की जो ऑनलाइन आप क्वेश्चन पेपर सोल्व कर सकते हैं, मॉक टेस्ट वगैरह सब कुछ करवाए जाते हैं। तो एक जो कंप्लीट स्टडी जो पैकेज होता है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाता है। तो आप उसको सीए बनने में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और सीए सीए बन के आप जो मार्केट की जो डिमांड है, आपको प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए, तो यहाँ आपको एक प्रैक्टिकल चीज़ सिखाई जाती है स्टडी के साथ साथ में, तो आपको वो भी यहाँ सीखने को मिलेगी। तो मैं नए स्टूडेंट से यही कहना चाहता हूँ कि आप ट्वेल्थ पास करके bcom के साथ साथ यहीं पे आप ज्वाइन करिए, तो आप सीए भी साथ में सीए फाउंडेशन यहाँ से कर पाओगे और आगे का प्रोसेस भी यहीं से कर लोगे और साथ में आपका bcom भी हो जाएगा। प्लस आपको एक कॉलेज के सबसे बड़ी कमी रहती है सीए के स्टूडेंट के साथ में कि वो कॉलेज की लाइफ नहीं जी पाते हैं, सीए में एंटर हो जाते हैं तो बाहर से प्राइवेट कोचिंग्स उनको करनी होती है। तो आपको यहाँ पे डबल बेनिफिट है, आप कॉलेज की लाइफ भी जी सकते हो यहाँ पे और आप में साथ साथ सीए की स्टडी भी यहाँ कर सकते हो। यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो बिल्कुल आपको एक घर की तरह ही रखते हैं, यहाँ पे घर के मेंबर की तरह रखते हैं और आपको ऐसा कभी भी ऐसा फील नहीं होता कि आप किसी भी प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट में हो जो आपको सिर्फ फीस दे के आपसे आप यहाँ से चले गए। आप यहाँ से रेगुलर आप कनेक्ट में रहोगे, यहाँ से आपने स्टडी करी है बाद में भी आप इससे लगातार जुड़े रहोगे, आपका मन करेगा कि मैं यहाँ से जुड़ा रहूँ, यहाँ से मोटिवेशन लेता रहूँ। दूसरा, यहाँ पे फ़ीस जो है, आप बाहर जाते हो तो बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये सीए फाउंडेशन की फ़ीस आपकी लग जाती है, तो यहाँ आपको उस फ़ीस में भी काफ़ी रियायत मिलती है। यहाँ के जो डायरेक्टर हैं डॉक्टर राघव प्रकाश जी और यहाँ की जो मैम सविता मैम हैं, सभी आपको आपकी जो पर्सनल प्रॉब्लम हो, फैमिली से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, या आपको यहाँ के रहने में खाने में कोई दिक्कत हो या पढ़ने से संबंधित दिक्कत हो, जो भी पॉसिबल वो कर सकते हैं उसी को on time on spot solve करते हैं या जो भी हेल्प कर सकते हैं वो हेल्प करते हैं। क्लास से जो है उनमें सभी बच्चों को प्रेजेंटेशन देना है, वन बाई वन एक एक बच्चा आएगा वो टीचिंग करवाएगा सभी बच्चों को। पच्चीस बच्चों पे एक पेरेंट टीचर रखा गया है, सभी का एक ब्लाइंडिंग फीडबैक इन सब का स्टूडेंट्स का लिया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे इंडस्ट्रियल विजिट जो आज के समय की डिमांड है, प्रैक्टिकल होने के लिए इंडस्ट्रियों की विजिट करवाई जाती है। आरबीआई की आरबीआई के लिए भी यहाँ पे प्रॉपर जो टीम आती है वो आके अभी यहाँ पे सेमिनार्स वगैरह आयोजित करवाए जा रहे हैं। और यहाँ पे जो BCom BA इनके लिए मतलब इनमें राजस्थान यूनिवर्सिटी में यहाँ पे अच्छी रैंक आती है और अच्छे रेगुलर प्लेसमेंट भी अच्छे होते हैं। अब आपने आज तक देखा नहीं होगा कि BA और BCom करने के बाद में भी स्टूडेंट के प्लेसमेंट होते हैं, लेकिन यहाँ से Parishkar College से जो बच्चे BCom और BA भी पास आउट होते हैं उनके भी प्लेसमेंट डायरेक्ट कंपनी में, अच्छी कंपनियों में अच्छे पैकेज पे हो रहे हैं। तथा यहाँ पे एक अच्छा एटमॉस्फेयर है, तो आपको जो भी जो भी आपकी समस्याएं हैं उनका ऑन स्पॉट समाधान यहाँ पे हो जाता है। सब कुछ ही ऑनलाइन हो गया है या प्रैक्टिकल हो गया है, तो सब उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे पूरा एटमॉस्फेयर तैयार करा गया है। यहाँ पे यहाँ पे पूरे स्टूडियो वगैरह बनाए गए हैं, लाइव क्लासें वगैरह यहाँ पे चलती हैं, सारे उसी हिसाब से यहाँ पे चल रहे हैं। तो दोस्तों मैं तो यही कहना चाहता हूँ, अगर आपको सीए में एग्ज़ाम देना है या आपको आपकी कोई दोस्त है या भाई बहन है, घर में छोटे भाई बहन हैं, अगर वो ट्वेल्थ पास करके आते हैं तो या जो BCom BCom करें, बीबीए करें, BSc करें, bca करें, सभी के लिए आप Parishkar College ज्वाइन कराओ। सीए अगर कॉमर्स करके आते हैं तो BCom के साथ साथ उनको सीए फाउंडेशन की तैयारी करवाई जाएगी। अगर वो मान लो BA BA से हैं, BSc से हैं तो उनको साथ में कंपटीशन की भी यहाँ पे तैयारी करवाई जाती है। और यहाँ पे एक प्रैक्टिकल हर फील्ड में आपको बढ़ने का प्रोसेस पूरा पता लगेगा और उनके बाद में आपको यहाँ प्लेसमेंट भी यहाँ पे आपके करवाए जाते हैं। तो मैं Parishkar College का बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगा और यहाँ के सभी टीचर्स का, स्टाफ का और स्पेशली पीएल सर का, के के सर का, राघव सर का, सविता मैम का, जिन्होंने मैं यहाँ पे मैं आया, इनसे मिला और इन्होंने मेरे को अच्छे से मोटिवेट किया और मैं सीए बनने में मेरे को काफ़ी हेल्प मिली है। यहाँ के जो मेरे दोस्त बने उस समय के, हम आज भी हम टच में हैं सभी दोस्त, और यहाँ से हम निकल के गए तो हम अच्छे मतलब हमने स्टडी करी, काफ़ी समस्या आई हमारी पाँच छः साल की स्टडी में, तो हमने उनसे डरे नहीं, हम लगे रहे और सीए बन के आज अच्छे वेल सेटल्ड है। इसके लिए मैं Parishkar College को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूँगा और सभी दोस्तों, भाइयों, बहनों से ये अपील करूँगा कि आप अगर आप न्यू एडमिशन ले रहे हैं तो Parishkar College में एडमिशन ले और अपने भविष्य को उज्जवल बनाएं। Thank you.